सबसे पहले बनाने के लिए सबसे पहले बनाएंगे मखर जग में डालते हैं मलाई और बनाते हैं मखर तो मखनों का प्रोसिजर स्टाट करते हैं अब इसमें डालते हैं थोड़ा सा पाले देखिये मखन कितने जज़ी रहें गए देखिये मखन हो गया पया दो सेकंड के लग इसको डाल लेते हैं कडाई में देखिये मखन हो गया दो सेकंड के अंदर तयार मखन डालेते हैं कडाई में गी के लिए और लस्टी को डाल देंगे डोगी के लिए पतीले बें देखिये मखन के तना अच्छा है अगर इस तरीके से मखन बनाएंगे उसमें लस्टी बिल्कुल भी नहीं होगी तो फटा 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 रहें और बहुत अच्छा घीबन के तेयार होगा आपका देखिये मखन मेर्ट होने लगए अभी थोड़े देर गयास को रखेंगे तेज फिर गयास को सिम कर देंगे उसके बाद मारा घीबन के प्याद हो जाएगा बने रहें तुमारे साथ अगर आगर आपको मारी वीडियो प देखिये गी बनना शुआ हो गया है तो इसको चलते रहें ताके निचे लगे नगी यह जो खुर्चन होती है इसकी हम तो इसको खुर्चन बहुते है आप क्याब होते हैं प्रमेंट करके जरूर बताईए और देखिये घी बनके त्यार हो गया है देखिए घी डालते हैं डपे में एक बंबाइट वाइट घी बना है जैसे जिए मार्केट का घीए देखिये यह कुल आठ दिन के मिलाई थी दबा भरके तयार हो गया तो हमसक में एक किलो घी निकला है और आप इसी तरीके से बनाएंगे तो आपका विगी ऐसे निकलेगा खेंगे और इसमें आफ बिल्कुल नचोर खीशे और आप इसमें चीनि डाल के भी खा सकते हैं और इसके अपनाठे भी बना के खा सकते हैं क्योंकि यह खता नहीं गया आपको मारे रेस्पी कैसी लगी कमेंट करके बताईए और चैनल को सब्सक्राइब कर देखिए कर दो कर दो कर दो कर दो